नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आईरवेदिक में आपका स्वागत है दोस्तों यह जो पत्ता आप देख रहे हैं यह अनार का पत्ता है अक्सर आप अनार फल देखे होंगे उसका जूस भी आप लोग पीते हैं तो देख लिजे पहचान लीजे दोस्तों इस अनार के पत्तों को आज में आपको अनार के पत्तों के फाइदों के बारें बता रहा हूँ कि यह अनार का पत्ता हमारे सरीर के लिए कितना फायदे मंद है और इसके सेवन से हम किन-किन विमारी को ठीक कर सकते हैं तो दोस्तों अगर किसी को पेट में बहुत अधिक दर्द होता है या कुछ खाया पिया हजब नहीं होता है, मरोड मारता है, पेचिस होता है, दस्त होता है, खूनी दस्त हो या फिर बादी दस्त हो, खूनी दस्त में यह होता है कि मलदवार के रास्ते यानी टोईलेट के साथ में खून जाने लगता है, और आउं भी गिरने लगता है, तो आउं दो परकार खोता है, एक खूनी आउं और एक बादी आउं, तो दोस्तों दोनों परकार के आउं में या अनार का पत्ते का जूस बहुत ही फाइदेमंद होता है बस आपको क्या करना है अगर किसी खूनी दस्त होता हो तो करीबन अनार के पत्ते कोमल कोमल पत्ते नएने पत्ते कम से कम 20 पत्ते ले लीजिए और साथ में अमरूत के कोमल कोमल कपोल पत्ते जो की काफी ऊपर खीसे होते हैं जैसे यह कपोल व को पत्थर के सिल में पीश कर चटनी बना लीजिए करीबन पचास एमल और जिसे पेचिस होता हो खूनी दस्त या बादी दस्त तो वह इसका सेवन करें दिन में तीन बार पचास पचास एमल तो खूनी दस्त खूनी पेचिस इससे ठीक हो जाएगा जहांकि अंग्रेजी दवा नहीं काम करता वहां पर भी यह काम करता है इतना अच्छा अइरवेदी का उसदी है या अनार का पत्ता तो देख लीजिए पहचान लीजिए दोस्तो या अक्सर आपको बाग बगीचों में या किसी के घर आंगन में मिल ही जाएगा और बहुत ही आसान तरीका है अगर आप इसको स्वादिष्ट बनाना चाहते हैं तो इसमें आप नमक या फिर चीनी मिला कर पी सकते हैं अनार का फल तो आप लोग खाए होंगे और अनार का जूस भी पी होंगे आज आप अनार के पत्तों फाइदों को बारे में जान लीजिए और इस वीडियो को सेर कीजिए ताकि जो लोग ग्रामिड छेत्म रहते हैं जिनके पास डॉक्टरी इलाज करने के लिए पैसे नही करते हैं तो चलो दोस्तों महातपुर जानकारी को हम यहीं समाप्त करते हैं अगर हमारी जानकारी लाबदायक हो फाइदे मंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार दोस्तों पहाड़ी आयर्वेदीक